आप पे देखेंगे कि उस पे आपके WhatsApp पे स्टार्ट हो जाएगा टांसपर और आपके जितने भी आपने Bluetooth on किया था या Wi-Fi on किया था उसके जरिये से आपका टांसपर होने लगेगा और नंबर क्योंकि आपने स्टेम दिया है उस मोबाइल से इसलिए सारे के सारे ग्रूप औ आपके पे आजाएंगे और अगर आपको कोई प्रॉबलम आती है तो यहां पे उपर एक स्कैन करने के लिए कोड दिया होता है कोड होता है यूर कोड होता है जो आपका यहां पे उपर दिखाई दे रहा होता है वार्टसप पे वह जो पिछला कोड है पिछला पुराना ज जाहिए और WhatsApp की code को आप scan कर दीजिए अपने नए वाले mobile से और जैसे ही आप scan करेंगे वैसे automatically सारा का सारा group सारा data आपका transfer होके आपके नए mobile पे आ जाएगा तो मुझे लगता है आपको बात समझ में आ गई होगी अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप comment section में आराम से मुझे से पूछ सकते हैं thank you have a nice day